Hello everyone, welcome To Class Series। और आज के इस वीडियो में हम जिस क्वेश्चन को सॉल्व करने जा रहे हैं वह क्वेश्चन है Mohan gets rupees 1350 from Geeta and rupees 650 from Rohit. Out of the total money that Mohan gets from Geeta and Rohit, what percent does he get from Rohit? सबसे पहले हम क्वेश्चन को समझते हैं। क्वेश्चन में क्या बोला है, मोहन एक पर्सन होता है, उसको कितने रुपए मिलते हैं, 1350 मिलते हैं। अ, कहाँ से? गीता से। गीता से 1350 रुपीज़ मिलते हैं और Rohit से 650 रुपीज़ मिलते हैं total. Out of the total money that Mohan gets from Geeta and Rohit, what percent does he get from Rohit? तो क्वेश्चन में बोला है जो टोटल मनी मोहन को मिलता है फ्रॉम गीता एंड Rohit, तो उसके अंदर से Rohit ने कितना दिया है वो परसेंट अपन को कैलकुलेट करना है। In percentage we have to calculate. ठीक है, तो सबसे पहले हम आंसर में लिखेंगे टोटल मनी Rohit को कितना मिला है, हम वो पहले ऐड करेंगे। Total money Rohit received, sorry, uh, Mohan received, कितना मिला है मोहन को? गीता से सबसे पहले मिला है 1350 प्लस, अ, Rohit से कितना मिला है, 650 मिला है। तो टोटल मनी कितना आ गया, 1350 प्लस 650, 2000 रुपीज़ उसको मिला है। किसको? मोहन को मिला है। ठीक है, अब हमको क्या करना है, अ, यहाँ पे हम लिखेंगे क्वेश्चन में क्या बोला है, what percent does he get from Rohit, amount, amount received from Rohit. Rohit को कितना पैसा मिला है, बेसिकली मिला है रुपीस 650 मिला है। आई मीन Rohit ने कितना मोहन को दिया है, सॉरी Rohit ने मोहन को कितना दिया है, 650 रुपीज़ दिया है। तो अब 650 रुपीज़ टोटल मनी 2000 का क्या परसेंटेज कैरी करता है, हम वो फाइंड आउट करेंगे। Required percentage is equals to कितना दिया है Rohit ने, 650 दिया है, और कितना है, अ, मोहन के पास टोटल 2000 रुपीज़ है, इंटू 100 कर देंगे। ये बेसिकली आपका निकल जाएगा 32.5%। So this is your answer.